जय हिंद दोस्तों, मैं विपिन कुमार आपका अपने YouTube channel VAP study point में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, हम आपको मैथ पढ़ा रहे हैं। मैथ में हमारा जो चैप्टर चल रहा है Ratio and Proportion, यानी कि अनुपात और समानुपात। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपको पता है कोरोना देश में बहुत ज़्यादा फैल चुका है, तो अपने घर पे रहे, सेफ रहे और पढ़ाई कंटिन्यू रखे, पढ़ाई को बीच में ना छोड़े। तो दोस्तों आगे और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को फैलाएं। तो आते हैं क्वेश्चन की ओर। हमारे क्वेश्चन जो इस प्रकार है। तो दोस्तों आगे बढ़ो, देखो आते हैं हम क्वेश्चन पर। क्वेश्चन हमारे, मैंने आपको दो तीन प्रकार के क्वेश्चन कल बता दिए थे, आगे हम बढ़ते हैं और ये क्वेश्चन हमारे इस प्रकार है। दो संख्याओं का योग चालीस है और उनका अंतर चार है, तो संख्याओं का अनुपात क्या होगा। बहुत ईजी सा क्वेश्चन है, आराम से आप इसको कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखो करो कैसे। दो संख्याओं का योग कितना है, चालीस है। मान लिया हमने, माना दो संख्या एक्स और वाई मान लिए, ठीक है जी, वे दो संख्या है एक्स और वाई। क्वेश्चन में दिया है इन दोनों संख्याओं का जो योगफल है यानी एक्स प्लस वाई बराबर चालीस दिया है, और इनका अंतर यानी कि अंतर क्या होता है एक्स माइनस वाई, जो इनका अंतर है वो कितना है, चार है। तो इन संख्याओं का अनुपात यानी कि दो इक्वेशन आ गई, इन दो इक्वेशन को सोल्व करके हमें एक्स और वाई का अनुपात निकालना है, ठीक है जी। यानी कि यहाँ से हम क्या करेंगे, एक्स और वाई की वैल्यू निकालेंगे। मैंने आपको बताया था जब इस प्रकार से दो दो इक्वेशन बनती है तो यहाँ से हम एक्स और वाई का कैसे मान निकालते हैं। देखो जी, एक्स का डायरेक्ट मान कैसे निकालेंगे हम, एक्स का कैसे, यानी कि जो ये दोनों संख्या दोनों इक्वेशन के जो मान है इन दोनों को ऐड कर देंगे और ऐड करके दो से भाग, यानी चालीस प्लस चार बटे दो, यानी कितना होगा चवालीस बटे दो, यानी चवालीस से जब हम चवालीस को दो से भाग करेंगे कितना आ जाएगा हमारा बाईस, यानी कि जो x की वैल्यू आ गई है वो कितनी आ गई है हमारी ट्वेंटी टू। इसी प्रकार मैंने बताया था y का वैल्यू कैसे निकालते हैं, यानी कि इन दोनों संख्याओं का अंतर डिवाइड बाई टू, यानी कि चालीस माइनस चार डिवाइड बाई टू, चालीस में से जब चार जाएंगे छत्तीस बटे दो, और दो से जब छत्तीस को भाग करेंगे कितना आ जाएगा अट्ठारह। तो y की वैल्यू ये आ गई। तो हमें निकालना था x और y, यानी कि दोनों संख्याओं का अनुपात, अनुपात x अनुपात y is equal to कितना हो जाएगा बाईस अनुपात अट्ठारह, ठीक है जी। अब देख लो ये कट जाएगी कि दोनों संख्या किसी एक संख्या से, यानी कि दो से ये भी कट जाएगी ग्यारह और दो से ये भी कट जाएगी नौ, यानी कि जो x अनुपात y की वैल्यू आई है वो आई है ग्यारह अनुपात नौ। यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर, यानी कि ऑप्शन थ्री जो है ऑप्शन थ्री हमारा ठीक हो जाएगा आंसर, यानी कि ऑप्शन थ्री जो है हमारा राइट आंसर होगा। अब देखो दोस्तों, ये मैंने आपको डायरेक्ट बता दिया, लेकिन ये आते कहाँ से, ये देखो हम कैसे निकालते हैं इसका मान। पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आगे मैं बताता हूँ एक्स और वाई की वैल्यू ये आखिर होया क्यों है, इस तरीके से कैसे क्या है। देखो मैं ये यहाँ से रब कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों, इसको स्क्रीनशॉट ले लेना। देखो जी, दिया है x plus y is equal to चालीस, एक्स माइनस वाई बराबर चार, यानी मैंने क्या करा, इन दोनों इक्वेशन को जोड़ दिया। जब मैं जोड़ूंगा यानी कि x और x कितने हो जाएंगे, टू एक्स, y प्लस का है y माइनस का है, दोनों क्या कट जाएंगे, यहाँ पे कुछ नहीं बचेगा, इज इक्वल टू चार, जब जोड़ रहे तो ये भी चालीस और चार चवालीस, ठीक है जी। यहाँ से क्या होगा, x बराबर आ जाएगा चवालीस बटे से x की वैल्यू निकाल लेंगे, यानी कि x बराबर आ जाएगा हमारा चवालीस, ये इसके गुना में है तो चले जाएगा बटे में, यानी कि चवालीस बटे दो, दो से चवालीस को भाग करेंगे कितना, ट्वेंटी टू। इस तरीके से हमारा x की वैल्यू आ जाएगी। अब निकाल लेंगे y की, y की वैल्यू कैसे निकालेंगे, अब देखो y की वैल्यू यानी कि दिया है हमारा x प्लस वाई बराबर चालीस और x माइनस वाई बराबर दिया है चार। तो इस बार क्या करेंगे, घटा देंगे दोनों इक्वेशन को। जब घटाएंगे हम तो ये प्लस का ये हो जाएगा माइनस का, और जो माइनस का होता है वो हो जाएगा हमारा प्लस का, और ये यहाँ पे प्लस है तो ये हो जाएगा माइनस का। अब देखो x प्लस का है x माइनस का है तो दोनों कैंसिल, यहाँ पे y प्लस का, यहाँ पे भी y प्लस का, यानी कि y प्लस वाई कितना होगा टू वाई, ये जोड़ के आ गया हमारा टू वाई। अब चालीस में से जब ये माइनस का है तो चार घटाएंगे तो कितना हो जाएगा छत्तीस, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ से y बराबर हो जाएगा हमारा छत्तीस बटे दो, ठीक जी। अब दो से छत्तीस को भाग करेंगे कितना आ जाएगा हमारा अट्ठारह, तो y की वैल्यू कितनी आ गई अट्ठारह, और x की वैल्यू कितनी आ गई हमारी बाईस। हमें निकालना था x अनुपात y, यानी कि कितना बाईस अनुपात अट्ठारह। यहाँ से दो से भाग कर देंगे दोनों को, ये ग्यारह और ये नौ, ये भी हमारा x अनुपात y। आप इस तरीके से भी इसको कर सकते थे, लेकिन हमें इतना लंबा करने की आवश्यकता नहीं, हमें तो शॉर्ट तरीका, क्योंकि पेपर में हमें टाइम बचाना होता है, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हमें टाइम बचा सकते हैं। तो इसी इसीलिए मैंने जो आपको पहला प्रकार बताया था वो डायरेक्ट शॉर्टकट था, आप उस तरीके से इसको कर सकते थे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखो तो दोस्तों आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दो संख्याओं का अनुपात दस अनुपात सात है और उनका अंतर एक सौ पाँच है, उन संख्याओं का योग योग कितना होगा। ठीक है जी, ये हमारा क्वेश्चन है। योग है मतलब ऑप्शन है हमारा पाँच सौ पचानवे, आठ सौ पाँच, ग्यारह सौ नब्बे, सोलह सौ दस। तो बताइए इसका क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, कमेंट करके हमें। हम करते हैं आगे इसको। देखो सोल कहा है दो संख्याओं का अनुपात दस अनुपात सात है। ठीक है जी, दो संख्या है हमारी, उनका अनुपात दिया दस अनुपात सात। ठीक है जी, हमने दो संख्या क्या मान ली, मान लिया वे दो संख्या, एक पहली होगी दस एक्स और दूसरी होगी सात एक्स। ठीक है दोस्तों, आगे उनका अंतर दे रखा है एक सौ पाँच, यानी कि दो संख्या ये हो गई हमारी, ये हमने माना है। ठीक है जी, अब इन दोनों संख्याओं का जो अंतर दिया है वो दिया है एक सौ पाँच, यानी कि जब अंतर यानी कि दस एक्स माइनस सात एक्स, अंतर यही तो है, बराबर किसके दिया है एक सौ पाँच के, यानी कि दस एक्स में से जब हम सात एक्स घटाएंगे तो कितना आएगा हमारा तीन एक्स बराबर एक सौ पाँच। अब तीन ये गुना में है तो यहाँ से कहाँ चले जाएगा इसके भाग में, यानी कि ये चले गए यहाँ पर तीन भाग में। अब इससे इसको कर देंगे भाग, भाग करके कितना आएगा तीन तिया नौ और एक ये पंद्रह हो गए, तीन पंजे पंद्रह, यानी कि जो x की वैल्यू आ गई वो कितनी आ गई पैंतीस, यानी x बराबर आ गया हमारा थर्टी फाइव। हमें क्या निकालना था, उन दोनों संख्याओं का योगफल, दोनों संख्या है कितनी दस एक्स और प्लस सात एक्स, योगफल यही तो होता है, दोनों को ऐड कर देंगे कितना हो जाएगा सत्रह एक्स। एक्स की वैल्यू कितनी आई है हमारी पैंतीस। ठीक है जी, अब इन दोनों के क्या कराएंगे गुना, सत्रह पंजे पिचासी, पिचासी का पाँच का, ठीक है जी, हासिल आठ, सत्रह तीन इक्यावन, इक्यावन और आठ हो जाएगी हमारे फिफ्टी नाइन। तो जो आंसर हो गया हमारा फाइव नाइन फाइव, यानी कि option first is the right answer. तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, बेसिक क्वेश्चन है, आप आराम से इनको कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों आप इस तरीके के क्वेश्चन ऐसे कर सकते हो। अब देखो हमें टाइम बचाना है इसको, और दूसरे तरीके से हम कैसे करेंगे, बहुत ईजी आराम से कैसे करेंगे। देखो जी, इसको रब कर देते हैं हम, ये आपको बेसिक हमने आपको बता दिया है। अब आते हैं इसकी सिंपल ट्रिक पर। सिंपल ट्रिक क्या है, कहा है दो संख्याओं का अनुपात दस अनुपात सात है और उनका अंतर कितना है एक सौ पाँच, यानी कि दो संख्या हमने दस और पहली संख्या दस मान ली, दूसरी संख्या मान ली सात, यानी कि इनका अंतर कितना हो गया हमारा दस में से सात गए तीन, और तीन बराबर किसके दिया है एक सौ पाँच के। ठीक है जी, यहाँ से हम एक यूनिट की वैल्यू निकाल लेंगे, कितनी आ जाएगी हमारी पैंतीस। ठीक है जी, हमें क्या निकालना था दोनों संख्याओं का योग, यानी कि दोनों को जब जोड़ देंगे सत्रह, दस और सात सत्रह, और सत्रह यूनिट हमें निकालनी है, एक यूनिट की वैल्यू कितनी है हमारी पैंतीस, सत्रह की निकालेंगे तो सत्रह से इसकी मल्टीप्लाई, जब दोनों की मल्टीप्लाई कराएंगे कितना आ जाएगा फाइव नाइन फाइव। डायरेक्ट आप इसको इस तरीके से भी कर सकते थे, बहुत ईजी इस तरीके से कर सकते थे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यदि दो संख्याओं का अनुपात एक अनुपात पाँच हो और उनका गुणनफल तीन सौ बीस हो तो इन दो संख्याओं के वर्गों के बीच का अंतर, तो इन दोनों संख्याओं के वर्गों का बीच का अंतर हमको निकालना है। देखो जी कैसे करेंगे। क्वेश्चन में दिया है यदि दो संख्याओं का अनुपात एक अनुपात पाँच है, ठीक है जी, हमने मान ली वे दो संख्या कौन कौन सी है, पहली संख्या मान ली हमने x और दूसरी मान ली हमारी पाँच एक्स, जो अनुपात में दी होती है उनको ही मान लेते हैं, ठीक है जी। अब इन्होंने कहा उन दोनों संख्याओं का गुणनफल कितना है तीन सौ बीस, यानी कि इन दो एक्स और पाँच एक्स का गुणनफल है हमारा तीन सौ बीस, ठीक है जी। यहाँ से क्या करेंगे हम एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे, यानी कि ये हो गया हमारा फाइव एक्स स्क्वायर बराबर तीन सौ बीस, पाँच से इसको काटेंगे पाँच छंग तीस, फिर यहाँ पे बीस हो गया पाँच चौक बीस, यानी कि एक्स स्क्वायर बराबर हो गया चौंसठ, चौंसठ को लिख सकते हैं हम आठ का स्क्वायर, ठीक है दोस्तों। अब दोनों क्या करेंगे, दोनों पक्षों का वर्गमूल ले देंगे, इस स्क्वायर से इसका वर्गमूल ये कैंसिल, इसके स्क्वायर से ये कैंसिल, यानी कि x बराबर कितना आ गया हमारा आठ, x की वैल्यू हमारी आठ आ गई। तो दोस्तों वे दो संख्या होगी, वे भी हमारी, अब तो हमने क्या पाँच एक्स और ये मान ली हमने x, तो इन दोनों संख्याओं का जो वर्गों का वर्गों के बीच का अंतर निकालना है, यानी कि इस संख्या का वर्ग कितना होगा दो एक्स और दूसरी संख्या पाँच, पाँच एक्स का भी वर्ग कर देंगे, यानी कि हो गया हमारा एक्स स्क्वायर, पाँच एक्स का स्क्वायर कितना हो जाएगा पच्चीस एक्स स्क्वायर, ठीक है दोस्तों। अब इन दोनों के बीच का हमें क्या निकालना है अंतर, अंतर कैसे निकाल लेंगे, यानी कि पच्चीस एक्स में से एक ये घटा देंगे एक्स स्क्वायर, तो कितना पच्चीस एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर घटाएंगे कितना आ जाएगा हमारा चौबीस एक्स स्क्वायर, ठीक है दोस्तों। एक्स की वैल्यू कितनी आई है हमारी आठ, तो इसमें पुट कर देंगे सीधी सीधी हम, यानी कि चौबीस गुना आठ का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर कितना होता है चौंसठ, यानी कि हो गया हमारा चौंसठ। अब इन दोनों के क्या करा देंगे मल्टीप्लाई करा लो। देखो मैं सिंपल आपको यहाँ पे गुना करके दिखा रहा हूँ, बिल्कुल बेसिक ऐसा करते हैं, चार की गुना चार में चार चौक सोलह, हासिल एक, चार छिका चौबीस और एक पच्चीस, ठीक है दोस्तों। ऐसी दो चौक आठ, दो छिका बारह और एक तेरह, नहीं यहाँ पे बारह ही हो गए क्योंकि हासिल तो लगा नहीं। अब इनको ऐड कर देंगे, यानी छः यहाँ पे आठ और पाँच तेरह, दो और दो चार और एक पाँच और एक ये, यानी कितना हो गया हमारा पंद्रह सौ छत्तीस। तो इस तरीके से हमारा ये आंसर आ जाएगा। बेसिक हम सिंपल से करते हैं उस तरीके का बता देते हैं आगे आगे देखो। तो दोस्तों देखो ये तो हमने x के रूम में करा, इसको विदाउट x हम कैसे कर सकते थे, सिंपल तरीका है हमारा, इस तरीके से भी हम इसको कर सकते हैं। कैसे करेंगे देखो जी, अभी हम आपको बताते हैं बिल्कुल डायरेक्ट।
क्या दिया है, दो संख्याओं का अनुपात दिया है, यानी कि दो संख्या हमने मान ली एक, पहली मान ली एक और दूसरी मान ली पाँच, इन दोनों का जो गुणनफल दिया है कितना दिया है हमारा 320, यानी कि x गुना पाँच बराबर दे दिया हमारा 320। ठीक है जी। अब इनके साथ में गुणांक भी होता है, उसको अपने पास अपने मन में याद रख लेंगे, यानी कि पाँच के ये हो जाएगा, दोनों के साथ में x आता है तो ये हो जाएगा हमारा 320, यानी कि यहाँ से हम x की वैल्यू सिंपल आठ आ जाती है निकल के। ठीक है जी। और उसके बाद में कहा है इन दोनों संख्याओं के जो वर्गों का अंतर, यानी कि पहले एक का और जो पाँच का, इनका जो हम स्क्वायर करेंगे, ठीक है जी, स्क्वायर करके और इनका अंतर निकाल लेंगे। अंतर का मतलब ये होता है तो बड़ी में से छोटी घटा देंगे, यानी कि जब हम 25 में से एक घटाएंगे तो कितना आ जाएगा 24। ठीक है जी। और यहाँ से इसके साथ में x भी आएगा, x की वैल्यू कितनी आई थी हमारी आठ, तो सॉरी यहाँ पे आएगा एक्स स्क्वायर, क्योंकि स्क्वायर में चल रहे थे ना सब कुछ। और जी चौबीस, एक्स की वैल्यू कितनी आठ, और इसका स्क्वायर कर देंगे चौंसठ। इस तरीके से आप इसको इतने लंबी कैलकुलेशन ना करके ऐसे ही डायरेक्ट कर सकते थे। तो ये कितना आता था हमारा, आता है हमारा पंद्रह छत्तीस। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से भी हमारा ये आंसर आ सकता था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है हमारा तीन संख्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात पाँच है। यदि तीनों संख्याओं का योगफल दो सौ पचहत्तर है तो तीनों संख्याओं में से सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी? बताओ जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा, कमेंट करके बताइए हमको जल्दी। देखो इसका आंसर क्या होगा, तीन दो पाँच और ये तीन दो पाँच और पाँच दस और दो सौ पचहत्तर, यानी कितना आ गया हमारा एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच। देखो इतनी जल्दी आप भी कर सकते हो, कैसे करोगे? सिंपल सा क्वेश्चन है। पूछा क्या है, तीन संख्याओं का अनुपात दे दिया दो अनुपात तीन अनुपात पाँच, यदि तीनों संख्याओं का योगफल कितना दिया दो सौ पचहत्तर, तो तीनों संख्याओं में से सबसे बड़ी संख्या बतानी है। सबसे पहले आओ देखो अनुपात पे आ जाओ, अनुपात दिया है दो अनुपात तीन अनुपात पाँच, इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन सी लग रही है आपको, पाँच। ठीक है जी। अब इसमें देखो ऑप्शन है हमारे एक सौ, एक सौ बयालीस, एक सौ बयासी, एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच, चार सौ अट्ठानवे। ठीक है जी, ऑप्शन दिए हमारे इस प्रकार। अब जो सबसे बड़ी संख्या है वो पाँच है। अब हमें पता है जो सबसे बड़ी संख्या पूछी है वो हमेशा किसका गुणांक होगा, पाँच का ही गुणांक होगा। अब पाँच का गुणांक इसको ऑप्शन में कौन सा है हमारा, यही है एक, तो ये आंसर हो जाएगा। हम डायरेक्ट ऑप्शन से भी इस तरीके से इस क्वेश्चन को कर सकते थे बहुत इजीली। यानी कि जो सबसे बड़ी पूछी है तो सबसे बड़ी कौन सी है, इनमें अनुपात में पाँच है, पाँच का गुणांक इन ऑप्शन में से जो भी होगा वही आंसर हो जाएगा। ये हो गया हमारा एक ही ऑप्शन दे रखा तो एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच। यहाँ से तो हमें सीधा अगर चलो ये दे, यहाँ पे तो एक ही ऑप्शन दिया था पाँच के मल्टीपल का, ठीक है, तो हमने इजीली बता दिया। यदि दो दो ऑप्शन ऐसे दे देते या तीन दे देते फिर तो हमें सोल्व करना पड़ता। तो आओ आ, इसको आगे सोल्व करके भी देखते हैं हम कैसे ये आंसर निकाला हमने। ठीक है जी, दिया है तीन संख्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात पाँच है, यदि तीनों संख्याओं का योगफल इतना है, ठीक है जी। मान लिया तीन संख्या कौन कौन सी हमने, दो एक्स, तीन एक्स और पाँच एक्स है, ठीक है जी। अब इन तीनों संख्याओं का जो योगफल दिया है कितना दिया है, दो सौ पिछहत्तर, यानी कि तीनों को ऐड कर दो। योगफल का मतलब ऐड जोड़ना, यानी कि कितना है दो सौ पिछहत्तर के बराबर। दो एक्स और तीन एक्स और पाँच एक्स कितना हो गया, दस एक्स, यानी कि दस एक्स बराबर हो गया हमारा पाँच सौ सॉरी दो सौ पचहत्तर। यहाँ से एक्स की वैल्यू आ गई हमारी सत्ताईस दशमलव पाँच, यानी कि ये क्या करें हमने दो सौ पिछहत्तर को दस से भाग कर देंगे भाई, एक जीरो हटाने के लिए पीछे से गिन लो और एक के जितनी जीरो ऊपर से ऊपर अंक जितने भी पीछे से गिन के लास्ट में उसके इतने अंक बाद पॉइंट लगा देते हैं, यानी कि दो सौ ये हो गया हमारा सत्ताईस दशमलव पाँच। एक्स की वैल्यू आ गई हमारी सत्ताईस दशमलव पाँच। सबसे बड़ी पूछी थी तो सबसे बड़ी भुजक कौन सी है, पाँच एक्स, पाँच एक्स ही तो है। अब एक्स की वैल्यू कितनी आ गई हमारी सत्ताईस दशमलव पाँच, इन दोनों की मल्टीप्लाई करा दो, पाँच पंजे पच्चीस, पाँच सत्ते पैंतीस, पैंतीस और दो सैंतीस, पॉइंट ये लग गए हमारा यहाँ पे। एक के बाद तक तो हासिल कितने लग रहे हैं हमारे, अभी तक हासिल लग रहे हैं तीन, पाँच दूनी दस, दस और तीन तेरह, यानी कितना आ गया एक सौ सैंतीस दशमलव पाँच, यही हमारा आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन थ्री। इस तरीके से हम जो बेसिक है वो उस तरीके से कर सकते हैं और हम इसको डायरेक्ट भी कर सकते थे यदि आप अच्छे से एक बार ऑप्शन देख लो, ठीक है, ऑप्शन से भी हम क्वेश्चन को कर सकते थे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है, इजी है, बिल्कुल सिंपल तरीके से आप कर सकते हो, पहले की तरह है। उसमें मैं योग थोड़ा थोड़ा हटके क्वेश्चन था और ये थोड़ा सा बस थोड़ा सा डिफरेंट है। यदि तीन संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात छः अनुपात आठ है, तीन संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात छः अनुपात आठ है, यदि तीनों संख्याओं का गुणनफल बानवे से सोलह है तो तीनों संख्याओं का योगफल कितना होगा। इस बार गुणनफल दिया है और योगफल पूछ लिया गया है, ठीक है दोस्तों। तो कैसे करेंगे, अब देखो जी शॉर्टकट तरीका कैसे करते हैं हम। हमें कहा है तीन संख्या है, एक पहली मान ली हमने तीन एक्स, सेकंड मान ली छः एक्स और थर्ड मान ली हमने आठ एक्स। जो इन तीनों संख्याओं का जो गुणनफल है वो दिया है हमारा कितना, बानवे सौ सोलह। तो तीनों संख्याओं का योगफल निकालना। एक चीज़ देखो, सबसे पहले हमें ये तीन संख्या ये है हमारी तीन एक्स, छः एक्स और आठ एक्स। इन संख्याओं का जो इन जो ये तीनों संख्या इनका गुणनफल कितना, या इनका योगफल निकालना है ना मैं, तो योगफल यहाँ से इनको जोड़ देखो, तीन एक्स और छः एक्स कितने हो गए नौ एक्स, नौ एक्स और आठ एक्स कितने हो गए हमारे सत्रह एक्स, यानी कि इनका जो टोटल आएगा कितना आ जाएगा सत्रह एक्स। यानी कि जो भी योगफल आएगा ना क्वेश्चन में, जो हमारा आंसर होगा वो सत्रह का गुणांक यानी सत्रह का मल्टीपल होगा, ठीक है दोस्तों। अब एक बार ऑप्शन पे नज़र मार लो, सत्रह का जो मल्टीपल है वो कौन कौन सा है, छियानवे सत्रह से कटता है, नहीं कटता। बहत्तर सत्रह से कटता है, नहीं कटता।
एक सौ चवालीस सत्रह से कटता है, नहीं कटता जी। उसके बाद आता है हमारा अड़सठ, सत्रह से कटता है, कटता है, तो ऑप्शन फोर हमारा ये इसका आंसर हो जाएगा। हम बिल्कुल आसानी से इसको ऑप्शन से ऐसे कर सकते थे, ठीक है जी। आपको ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन सेकंड लगती, पाँच सेकंड लगती, ज़्यादा से ज़्यादा, या दो तीन में भी आप नहीं कर पा रहे तो पाँच सेकंड में आप इजीली इस क्वेश्चन को कर सकते थे यदि आपको इस तरीके से करते तो, ठीक है जी। यदि मान लिया ऑप्शन हमारे सत्रह के मल्टीपल दो या तीन आ जाते, ठीक है जी, तो कैसे करते। फिर इसका जो बेसिक फंड है उस पर आते हैं। देखो जी बेसिक कैसे करेंगे हम, बेसिक वही है हमारा तरीका। हमने मान ली तीन संख्या जो है तीन एक्स, छः एक्स और आठ एक्स है, ठीक है जी। और इनका जो गुणनफल दिया है वो बानवे सौ सोलह, यानी कि तीनों का गुणनफल का मतलब गुना करा दी, किसके बराबर है हमारा बानवे सौ सोलह के, यानी कि ये हो गया हमारा तीन एक्स गुना छः एक्स गुना आठ एक्स। इसको काट लो, सबसे पहले आठ से काट के देखो, आठ से कितने बार कटेगा, आठ एकम आठ, एक आ गया बारह, आठ एकम आठ, ठीक है जी। फिर कितने आ जाएंगे हमारे चार, यानी हो गए इकतालीस, आठ पंजे चालीस, एक यहाँ पे आ गया सोलह, आठ दूनी सोलह, ठीक है। जब उसके बाद छः आता है, छः से देख लो काट कर, छः कम छः, यहाँ पे भी छः कम छः, उसके बाद कितने बच गए हमारे पाँच, कितने हो गए चौवन, तो छः निमा चौवन और एक बारह हो गए, छः दूनी बारह, ठीक है जी। कितने हो गए हमारे, ये हो गया हमारा एक सौ बानवे। अब देखो तीन से भी कट जाएगा, कट जाएगा, तीन एकम तीन, तीन छिंग अट्ठारह, एक यहाँ पे बारह, तीन चौक बारह, ठीक है। यहाँ पे यानी एक एक्स गुना एक एक्स गुना एक एक्स, यानी कि तीन एक्स, एक्स की तीन बार गुना हो रही है, तो इसको क्या लिख सकते हैं हम, एक्स की क्यूब, और यहाँ पे कितना आ गया हमारा सिक्सटी फोर, यानी कि चौंसठ। अब देखो जी चौंसठ किसकी क्यूब होती है, हमारी चार की क्यूब कितनी होती है सिक्सटी फोर, क्योंकि चार के तीन बार मल्टीप्लाई कराओगे इसका मतलब ये तो चार चौक सोलह, सोलह चौका चौंसठ, ठीक है। तो हम चौंसठ के स्थान पे क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं इसको चार की क्यूब, ठीक है जी, चार की क्यूब। अब यहाँ से हमारा क्या आ जाएगा, x बराबर चार, क्योंकि इसके से कैंसिल हो जाएगा, यानी कि जो x की वैल्यू आई है हमारी कितनी आ गई, x की वैल्यू आ गई हमारी चार। अब हमें क्या निकालना था, तीनों संख्याओं का योगफल निकालना है। योगफल यानी तीन संख्या कौन कौन सी है, तीन एक्स। योगफल के लिए क्या करेंगे, जोड़ देंगे, ठीक है दोस्तों, क्या करेंगे, जोड़ देंगे, यानी तीन एक्स छः एक्स प्लस आठ एक्स, तो टोटल ये कितना हो जाएगा हमारा सत्रह एक्स, और एक्स बराबर कितना है चार, यानी कि जब हम x के स्थान पे चार रखेंगे तो ये हो जाएगा सत्रह गुना चार, यानी सत्रह चौका अड़सठ। यहाँ से भी आंसर हमारा क्या आता है सिक्सटी एट, यानी कि ऑप्शन फोर हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। आप इन क्वेश्चन का जो भी हम करा रहे हैं बार बार रिवीजन करते रहना और इनका स्क्रीनशॉट ले लो। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
तो दोस्तों आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये भी ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं है, इजी है, आप आराम से कर सकते हो दोस्तों। देखो कैसे करेंगे। क्वेश्चन है तीन संख्या दो अनुपात पाँच अनुपात सात के अनुपात में है, सबसे छोटी तथा सबसे बड़ी संख्या का योग, सबसे छोटी और सबसे बड़ी संख्या का योग दूसरी संख्या, जो दूसरी संख्या तथा सोलह, दूसरी संख्या और सोलह के योग के बराबर है। तो सबसे छोटी संख्या क्या हो गई हमको निकालना है। देखो जी करो, मान लिया पहली संख्या नहीं, सबसे छोटी संख्या मान लिया हमने दो एक्स है, सबसे बड़ी मान ली सात एक्स है, और जो दूसरी संख्या कौन सी है वो पाँच एक्स है। तो सबसे छोटी संख्या यानी कि दो एक्स और सबसे बड़ी संख्या सात एक्स, इनका जो योगफल है वो बराबर है दूसरी संख्या यानी कि पाँच एक्स और सोलह के योग के। तो सबसे छोटी संख्या निकालनी है। अब देखो जी यहाँ से क्या करेंगे, ये इक्वेशन से सोल्व करो और x की वैल्यू निकाल लो और सबसे छोटी संख्या में इसकी x की पुटिंग वैल्यू पुट कर दो, वो हमारा जो आंसर आ जाएगा। करो जी, दो एक्स और सात एक्स कितने हो गए हमारे, नौ एक्स बराबर पाँच एक्स प्लस के सोलह, ये इधर आ गया, इधर आने के बाद माइनस का हो गया, यानी कि नौ एक्स माइनस पाँच एक्स बराबर सोलह। नौ एक्स में से जब हम पाँच एक्स घटाएंगे कितने आएंगे हमारे, आ जाएंगे चार एक्स, चार एक्स बराबर सोलह, एक्स बराबर चार चौक चार एकम चार, चार चौक सोलह, यानी एक्स की जो वैल्यू आ गई कितनी, फोर। एक्स कितना आ गया हमारा, चार। हमें निकालना क्या था, सबसे छोटी संख्या। सबसे छोटी संख्या क्या मानी है, दो। तो छोटी संख्या कौन सी हो जाएगी हमारी, छोटी संख्या, छोटी संख्या आ जाएगी यानी दो एक्स, दो के साथ में एक्स की गुना, एक्स की वैल्यू कितनी है फोर, यानी कि दो चौक आठ, जो सबसे छोटी संख्या है वो कितनी हो जाएगी आठ, यानी कि option first is the right answer. छोटे छोटे क्वेश्चन है, आसानी से आप कर सकते हो, घबराने वाली बात नहीं है। ये जो क्वेश्चन है ये सारे मैं रिपीटेड क्वेश्चन उठा रहा हूँ, जो ये क्वेश्चन एसएससी में भी पूछे गए हैं, तो यूपीएसआई के लिए तो बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, आप इनको इनकी बार बार प्रैक्टिस करना, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी कि अब जो ये क्वेश्चन चले गए हमारे दूसरे प्रकार के नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन आते हैं। अब देखो जी क्वेश्चन किस प्रकार है हमारा, तीन कक्षाओं के विद्यार्थियों की संख्या का अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात पाँच है और प्रत्येक कक्षा में चालीस विद्यार्थी बढ़ा दिए जाने पर यह अनुपात चार अनुपात पाँच अनुपात सात हो जाता है, तो प्रारंभ में कुल विद्यार्थियों की संख्या क्या थी। अगले प्रकार के क्वेश्चन है नेक्स्ट टाइप यानी, ठीक है जी। इन क्वेश्चनों को हम किस प्रकार करते हैं देखो हम आपको समझाते हैं, ध्यान से समझो।
कहा है तीन कक्षा के विद्यार्थियों का जो अनुपात है वो इस अनुपात में दिया है, यानी जो पहला अनुपात कितना है, दो अनुपात तीन अनुपात पाँच है, ठीक है जी, इस अनुपात में दिए हैं। और प्रत्येक कक्षा में चालीस विद्यार्थी बढ़ा दिए गए, यानी कि पहले इतने के Ratio में स्टूडेंट थे कक्षा में, अब क्या क्या है, यानी कि एवरी क्लास में फोर्टी स्टूडेंट की बढ़ोतरी यानी कि इंक्रीज कर दिए गए, फोर्टी स्टूडेंट और आ गए हैं, ठीक है जी। उसके बाद जब फोर्टी स्टूडेंट आ गए, उसके बाद जो अनुपात है वो बढ़ गया, कितना हो गया हमारा four ratio five ratio seven हो चुका है, ठीक है। तो हमें बताना यानी कि स्टार्टिंग यानी प्रारंभ में कुल विद्यार्थियों की संख्या कितनी थी, यानी कि स्टार्टिंग में number of student in the class कितने थे, ठीक है जी, ये हमारा क्वेश्चन है। अब देखो ये टोटल कितने स्टूडेंट है पहले में, दो और तीन पाँच, पाँच और पाँच दस, यानी कि पहले कितने टोटल दस, अब कितने हैं चार और पाँच कितने हो गए नौ, नौ और सात कितने हो गए हमारे सोलह, अब कितने सोलह। अब देखो कि प्रत्येक क्लास में चालीस स्टूडेंट बढ़ा दिए। अब देखो जी पहले दो थे, अब कितने हो गए हमारे चार, यानी कितने की बढ़ोतरी, दो की बढ़ोतरी। पहले तीन थे, अब कितने हो गए पाँच, कितने की बढ़ोतरी, दो की बढ़ोतरी। पहले पाँच थे, अब कितने हैं सात, कितने की बढ़ोतरी, दो की बढ़ोतरी। यानी कि प्रत्येक क्लास में नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने इंक्रीज हो रहे हैं, टू टू टू, लेकिन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कितने हो रहे हैं हमारे फोर्टी स्टूडेंट, यानी कि जो ये वैल्यू टू है, टू की वैल्यू कितने के बराबर है, फोर्टी के, ठीक है जी। यानी कि टू का कितना मल्टीपल है ये, ट्वेंटी टाइम, ठीक है जी, ट्वेंटी टाइम। तो number of student first first मतलब स्टार्टिंग में कितने थे हमारे, टेन ना होके कितने हो जाएंगे, कितने ट्वेंटी टाइम, यानी कि टेन मल्टीप्लाई बाई ट्वेंटी, यानी कितना हो गया टू हंड्रेड। ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर। यानी दोस्तों क्वेश्चन है, क्वेश्चन इस प्रकार था कि मतलब एक कक्षा है, ठीक है, मतलब एक नहीं सॉरी तीन कक्षाएं हैं, तीन कक्षाओं में जो विद्यार्थियों यानी कि जो स्टूडेंट का Ratio है वो two ratio three ratio five के Ratio में है, ठीक है जी। उसके बाद बाद में चालीस स्टूडेंट और कक्षा में ऐड कर दिए गए, फिर जो Ratio हुआ उसके बाद चार अनुपात पाँच अनुपात सात हो गया, ठीक है जी। तो जो हमारा Ratio में यानी कि अंतर कितने का आ रहा है, कितने की बढ़ोतरी हो रही है, हर हर क्लास में दो दो की बढ़ोतरी हो रही है, लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चालीस की, यानी कि दो किसके बराबर चालीस के, यानी कि दो का कितने मल्टीपल है, ये है हमारा ट्वेंटी टाइम। तो इसी प्रकार जो number of student in the first जो हमारे यानी कि प्रारंभ में कितने थे स्टार्टिंग में, वो हो जाएंगे हमारे स्टार्टिंग में नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने टेन थे, लेकिन टेन ना होकर कितने हो जाएंगे ट्वेंटी टाइम, यानी कितना दो सौ। इस प्रकार के क्वेश्चन को हम ऐसे आसानी से कर सकते थे। इसका जो हमारा बेसिक है वो काफ़ी बड़ा है, उस तरीके के मतलब वो ज़्यादा लेंथी पड़ेगा, आप इस तरीके से करो तो इजी है, आराम से कर लोगे, समझ भी आ रहा होगा, ठीक है दोस्तों। अब इसी प्रकार का एक क्वेश्चन और हम आगे लेके आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन होगा जो हमारा, ठीक है दोस्तों।
तो दोस्तों अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पहले की तरह क्वेश्चन है ये भी, तीन कक्षाओं के विद्यार्थियों की संख्याओं का अनुपात चार अनुपात पाँच अनुपात सात है। यदि प्रत्येक कक्षा में बीस विद्यार्थियों को बढ़ा दिया जाए तो अनुपात छः अनुपात सात अनुपात नौ हो जाता है। तो प्रारंभ में कुल विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात करें। ठीक है दोस्तों, इस क्वेश्चन का आप हमें कमेंट करके आंसर बताइए क्या इसका आंसर आएगा। अब आते हैं हम, अब देखो इसको हम वैसे सोल्व करके हम आपको बता रहे हैं, लेकिन आप पहले जब इस वीडियो को देखोगे यहाँ पे पॉज करना और उसका पहले कमेंट करना। ठीक है दोस्तों, आंसर क्या आएगा। अब करते हैं इसका सॉल्यूशन। दिया है तीन संख्या, तीन कक्षाओं में विद्यार्थियों की संख्या का अनुपात चार अनुपात पाँच अनुपात सात है। ठीक है जी, फिर बीस स्टूडेंट और बढ़ा दिए गए एवरी क्लास में। Then ratio कितना हो गया हमारा, six ratio seven ratio nine. यहाँ पे अब कितने स्टूडेंट है हमारा, ये देख लो, ऐड कर लो, चार और पाँच नौ, नौ और सात सोलह। ठीक है जी, कितने की बढ़ोतरी हो रही है यहाँ पे, दो, यहाँ पे कितने की, दो की, यहाँ पे भी कितने की, दो की। लेकिन क्वेश्चन में दो की ना होगा, कितने की हो रही है, बीस की। इसका कितने गुना, दस गुना। तो जो टोटल स्टूडेंट स्टार्टिंग में कितने होंगे वे भी कितने हो जाएंगे, इसका कितना गुना है, ये है दस गुना, तो ये भी इसका दस गुना हो जाएगा, यानी टेन टाइम। ये कितना हो जाएगा, एक सौ साठ। यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर, यानी कि स्टार्टिंग में हमारे कितने स्टूडेंट थे, एक सौ साठ। तो दोस्तों इस तरीके के क्वेश्चन आप कर लोगे। अब आते हैं, ये तो हमारा क्या है, यानी कि जो Ratio है उनमें सेम, मतलब हर हर Ratio में सेम, यानी सेम नंबर की बढ़ोतरी हो रही है। अब देखो अगर Ratio में अलग अलग नंबर की बढ़ोतरी होगी तो उन क्वेश्चन को हम कैसे डील करते हैं। ठीक है दोस्तों, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों आते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है, दो संख्याएं तीन अनुपात पाँच के अनुपात में है, यदि दोनों में से नौ घटा दिया जाए तो उनका अनुपात बारह अनुपात तेईस हो जाता है, तदनुसार वे संख्या क्या होगी, ये हमें निकालना है। ठीक है जी, देखो कैसे करेंगे। अब तक हम क्या कर रहे थे, दोनों Ratio में से सेम संख्या बच रही थी, लेकिन इस बार सेम संख्या नहीं बचेगी। देख लो, चाहे जैसे हो गया हमारा तीन अनुपात पाँच है और नौ घटाने के बाद अनुपात कितना हो जाता है हमारा, बारह अनुपात तेईस। मान लिया मैंने बारह में से अगर हम इसको घटा दें, यहाँ पे पहली बात तो ये घट नहीं रहा, ये क्या हो रहा है, बढ़ रहा है दोनों में। तो ठीक है, तो इस प्रकार हम डायरेक्ट तो इसको कर नहीं सकते। तो देखो इसको कैसे करेंगे, इसका सिंपल तरीका आपको हम बताते हैं क्या होगा। सिंपल तरीका इस प्रकार है, मान लिया वे दो संख्या जो है हमारी क्या है, एक तीन एक्स हो गई, एक हो गई हमारी पाँच एक्स। ठीक है जी, इन दोनों संख्याओं में से नौ नौ घटा रहे हैं, यानी कि तीन एक्स में से यदि मैं नौ घटाता हूँ बटे और दोनों पाँच एक्स में से नौ घटाता हूँ तो Ratio कितना बन जाता है हमारा, बारह अनुपात तेईस। अब हमारा ये क्वेश्चन बन गया। अब यहाँ से क्या करना, सबसे पहले हम x की वैल्यू निकालेंगे। तो x की वैल्यू कैसे निकालते हैं, अब देखो, यानी कि इन दोनों की क्रॉस मल्टीप्लाई, इसकी इसके साथ और इसकी इसके साथ, यानी कि तेईस तेईस की गुना करानी है हमें तीन माइनस नौ के साथ में बराबर बारह की जो गुना कराएंगे पाँच एक्स माइनस नौ के साथ में। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ से कराओ, तेईस की जब अंदर गुना कराएंगे तो कितना हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा हमारा तीन तीन नौ और तीन दूनी छः, यानी सिक्सटी नाइन एक्स माइनस, अब नौ की तेईस में गुना कराएंगे, देखो तीन एम सत्ताईस और तीन नौ के गुना दो में नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह और दो कितने हो जाएंगे बीस, यानी कि दो सौ सात बराबर बारह की पाँच एक्स में बारह पंजे साठ एक्स माइनस बारह निम्मा एक सौ चवालीस। ठीक है दोस्तों, अब जो एक्स वाली टर्म है उनको एक तरफा ले लो और विदाउट एक्स की एक तरफा, यानी कि ना सिक्सटी नाइन एक्स ये इधर क्या है प्लस के, इधर आके क्या हो जाएगा माइनस के sixty x is equal to, अब ये इधर दो सौ सात प्लस माइनस के है तो उधर जाएंगे तो प्लस के हो जाएंगे, यानी दो सौ सात ये माइनस के तो ये इधर का इधर ही है तो ये ऐसी एक सौ चवालीस ऐसी आ गया। अब सिक्सटी नाइन एक्स में से जब हम सिक्सटी एक्स घटाएंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, आ जाएगा नाइन एक्स बराबर दो सौ सात में से एक सौ चवालीस घटाएंगे कितने होएंगे, अब देखो ये सात में से चार गए तो कितने बच गए हमारे, सात में से चार गए तीन, यहाँ पे जीरो तो इधर से कैरी ले लेंगे दस, दस में से छः चार गए तो छः, यहाँ पे कितना बच गया हमारा कुछ नहीं क्योंकि एक ही तो बचेगा, एक में से एक गए जीरो, यानी कि जो x की वैल्यू आ जाएगी नौ एकम नौ और नौ सत्ते तिरसठ, यानी कि x बराबर कितना आएगा हमारा सात, x is equal to seven. अब हमें क्या निकालना था, वे दोनों संख्या है, दोनों संख्या क्या मानी थी तीन एक्स और पाँच एक्स, यानी कि जो संख्या है वो कौन कौन सी हो जाएगी तीन एक्स और जो हमारी पाँच एक्स है, एक्स के स्थान पे क्या रख देंगे हम सात, यानी कि तीन गुना सात और पाँच गुना सात, पाँच गुना सात यानी तीन सत्ते इक्कीस और पाँच सत्ते पैंतीस, तो वे दो संख्या कितनी कितनी हो जाएगी इक्कीस और पैंतीस। जब हमारा रेशो इक्वल ना आ रहा हो, ठीक है दोस्तों, मतलब जो उनका अंतर या जो इंक्रीज कर रहे हैं वो इक्वल ना आ रहा, तो इस प्रकार से हम बेसिक से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अनुपात यानी दो अनुपात पाँच के प्रत्येक पद में क्या जोड़ा जाए जिससे वह पाँच अनुपात छः के अनुपात में हो जाए, यानी कि कोई संख्या है जो हमारी दो अनुपात पाँच के अनुपात में है, उसमें क्या जोड़ा जाए जिससे कि वो पाँच अनुपात छः के अनुपात में हो जाए। ठीक है दोस्तों, कैसे करेंगे देखो, इसको करने के दो तरीके, एक तो शॉर्टकट, एक हमारा बेसिक। सबसे पहले हम इसको बेसिक कंसेप्ट से करते हैं। देखो जी, मान लिया वे दो संख्या एक हमारी दो एक्स और पाँच एक्स है। ठीक है जी, अब इनमें सॉरी ये ऐसे नहीं है, दो और पाँच है, ठीक है जी। इस संख्या में क्या जोड़ा जाए, जो अनुपात कितना हो जाए, पाँच अनुपात छः हो जाए। यानी कि मान लिया मैं अगर दो में एक्स जोड़ दूँ और पाँच में भी एक्स जोड़ दूँ तो संख्या के अनुपात कितना हो जाता है, पाँच अनुपात छः। इस तरीके से हम बेसिक फंडा है इसका, इस तरीके से कर सकते हैं। अब यानी क्या करेंगे, इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई छः की इसके साथ में पूरे के, ठीक है जी, और पाँच में इस पूरे के साथ में, ठीक है दोस्तों। यहाँ इसके अंदर यानी कि छः दूनी बारह प्लस के छः एक्स बराबर पाँच पंजे पच्चीस प्लस के पाँच एक्स।
तो दोस्तों देखो अब यहाँ से हम x की वैल्यू निकाल ली, दोबारा देख लो कैसे निकाल लेंगे। यानी कि जो x वाले टर्म है उनको एक तरफा ले जाओ और विदाउट x के एक तरफा। यानी कि जब हम पाँच एक्स को इधर लेकर आएंगे, यानी कि पाँच एक्स, पाँच एक्स इधर आ गए, ये इधर प्लस के तो इधर आके माइनस, यानी कि जब छः एक्स में से हम पाँच एक्स घटाएंगे कितना बचेगा, एक्स। और इसी प्रकार जब हम बारह को इधर लेके जाएंगे तो पच्चीस में से ये इधर प्लस का इधर जाके हो जाएगा माइनस, यानी कि पच्चीस में से जब बारह इधर घटाएंगे तो कितने बचेगा, तेरह, यानी कि x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तेरह। तो हमें उस संख्या में कितना जोड़ना चाहिए, तेरह। तो ते-, हमारा ऑप्शन नंबर थ्री जितना राइट आंसर हो जाएगा। या ये तो इसका हमारा बेसिक कंसेप्ट है, इसको हम शॉर्टकट तरीके से कैसे कर सकते हैं। देखो जी शॉर्ट तरीका इसका ये है हमारा, हमें दिया गया है जो पहला अनुपात दो अनुपात पाँच में है, ठीक है, दो अनुपात पाँच है, और लास्ट फिर बाद में कितना हो जाता है, पाँच अनुपात छः। तो इस संख्या में क्या जोड़ा जाए कि इनमें क्या जोड़ा जाए कि अनुपात इतना हो जाए। अब देखो जी यहाँ पे देखो, यहाँ पे कितना जोड़ा है हमने, इसमें जोड़ा है कितना, तीन, यहाँ पे कितना जोड़ा है, एक। दोनों में सेम नहीं है, जब दोनों में सेम नहीं होता तो उसको क्या करते हैं हम, सेम अंतर बढ़ाते हैं दोनों में, यानी कि सेम। अब देखो जो इसको इक्वल बनाने के लिए क्या करेंगे हम, अब जो भी इन दोनों संख्याओं का अंतर होगा, यानी कि पांच में से जब हम छह घटाएंगे तो कितना, एक, ठीक है जी, इनका जो अंतर यहाँ से एक और इन दोनों संख्याओं का अंतर कितना है हमारा तीन, यानी कि इन, इन जो ये वाला अंतर है और इन वाले दोनों अंतर को इक्वल बनाएंगे, यानी कि इसमें क्या कर देंगे हम, तीन से मल्टीप्लाई, जब इसमें तीन से मल्टीप्लाई तो इन दोनों संख्या में भी, यानी कि तीन के मल्टीप्लाई इसमें और तीन के मल्टीप्लाई इसमें, यानी ये कितना हो जाएगा हमारा, तीन पंजे पंद्रह और तीन छंग अट्ठारह। अब ये इतने के Ratio में हो जाएगा। अब देखो हमने यहाँ दो से पंद्रह हुए तो कितने ऐड करे, तेरह, पाँच से अट्ठारह हुए तो कितने ऐड करे, तेरह, तो दोनों में इक्वल आ गया, तो वह संख्या कितनी हो जाएगी, कौन सी हो जाएगी, तेरह ही हो जाएगी, जो हमारा वो जो हमारा जो Ratio पाँच अनुपात छह बना देंगे। ठीक है दोस्तों, जब हमारा अनइक्वल संख्या में से जो Ratio है इक्वल इस तरीके से निकालना हो, ये हमारा इक्वल ना बचता हो जो इन दोनों के बीच का अंतर या जोड़, तो उसको इस तरीके से कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आज हम यहीं पे समाप्त करते हैं।
और फिर कल आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ में। जाते जाते आपसे फिर मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, घर में रहिए, सेफ रहिए और अपने आप को बाहर बहुत ही ज़्यादा कम निकलिए। जब आपको बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता कुछ इंपॉर्टेंट काम है तभी बाहर निकले दोस्तों, क्योंकि आजकल आपको पता है इतनी ज़्यादा महामारी चल रही है, बहुत ज़्यादा है। ठीक है दोस्तों, तो जय हिंद, मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ में। धन्यवाद।